हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है राजेश और आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel Stock Finder में एक बार फिर से स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Reliance Power Ltd share के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में हमें तेरह रुपये दस पैसे के अराउंड क्लोजिंग देखने को मिली और लगभग दो परसेंट की हमें स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली। बात करिए लास्ट फाइव डेज़ के रिटर्न की तो स्टॉक में हमें कमाल की तेज़ी देखने को मिली। लगभग स्टॉक में हमें साढ़े ग्यारह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली स्टॉक में। और अभी जो इसके फाइनेंशियल ईयर 2023 के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी आउट हुए हैं, तो चलिए देखते हैं कि जो इसके रिजल्ट है वो किस प्रकार से हैं। बात करी जाए नेट सेल्स की तो क्वार्टर फोर में जो नेट सेल्स निकल के आई हैं कंपनी की 1730 करोड़ रुपीस के अराउंड में है। वहीं अगर प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करें जहां 1886 करोड़ रुपीस हुआ करती थी, और वहीं दोस्तों अगर एक साल पहले से कंपेयर करें जहां 1846 करोड़ रुपीस के अराउंड थी, तो हमें प्रीवियस क्वार्टर से भी नेट सेल्स में ड्रॉप देखने को मिला है। और ईयरली बेसिस पर अगर बात करें तो वहाँ से भी हमें नेट सेल्स में ड्रॉप देखने को मिला है दोस्तों। और वहीं अगर एक्सपेंडिचर आप देखेंगे तो एक्सपेंडिचर भी कंपनी के जो है लगातार बढ़ते जा रहे हैं और नेट सेल्स जो है वो ड्रॉप होती जा रही है, जो कि एक अच्छा साइन नहीं है कंपनी के लिए दोस्तों। अगर एबिटा की हम बात करें तो क्वार्टर फोर में 159 करोड़ रुपीस का निकल के आया है। और वहीं दोस्तों एक साल पहले जो कंपनी का था वही 185 करोड़ रुपीस का चल रहा था, जो कि प्रॉफिट था। और एबिटा जो करंट में आया है दोस्तों वो उनको 159 करोड़ रुपीस का लॉस हुआ है। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करी जाए तो क्वार्टर फोर में 249 करोड़ रुपीस के अराउंड में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि जो कंपनी को जो प्रॉफिट हो रहा है वो इस वजह से है क्योंकि जो एक्सेप्शनल आइटम्स है कंपनी के 1036 करोड़ रुपीस का ये आया है, तो इसी वजह से कंपनी को जो है वो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में कंपनी प्रॉफिट में दिख रही है। एक्सेप्शनल आइटम्स जो है 1036 करोड़ रुपीस के अराउंड में है इनके, तो ये कुछ भी हो सकते हैं, लाइक इन्होंने कुछ सेल किया हो या इस तरीके का कोई और चीज़ भी। दोस्तों अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर्स के आप जो स्टेक हैं वो देख सकते हैं 24.99% के हैं और पब्लिक की हिस्सेदारी 75% की है। और इसमें आप और एक और चीज़ देखिए तो एफ I S जो हैं अपने जो स्टेक हैं वो उन्होंने प्रीवियस क्वार्टर से कम किए हुए हैं और DIIs भी जो अपने स्टेक है वो लगातार घटाती जा रही है। अच्छी चीज़ ये है कि जो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग्स जो प्लेज थी वो कंपनी लगातार रिड्यूस करती जा रही है, जो कि एक और अभी क्वार्टर फोर में कंपनी का कोई कोई भी होल्डिंग जो अभी है वो करंट में प्लेज नहीं है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग साइन देती है कंपनी को। दोस्तों अगर बात करी जाए इसके सपोर्ट की तो आप देख सकते हैं जो स्टॉक का जो सपोर्ट था वो नौ रुपये पचास पैसे के करीब से था और वहीं से जो स्टॉक है वहाँ से ऊपर की तरफ रिवर्सल भी दिखाया था स्टॉक ने। और अभी जो करंट में स्टॉक है वो लगभग तेरह रुपीज़ के करीब में चल रहा है। सो तेरह रुपये पचहत्तर पैसे से ही हमें जो रेजिस्टेंस था स्टॉक में वहाँ से बिकवाली देखने को मिली और वहाँ से स्टॉक है वापस से नीचे की ओर आने लगा। तो अभी आप देखिए करंट में जो स्टॉक है वो तेरह रुपीज़ के अराउंड में ट्रेड कर रहा है। और अगर बात करी जाए तो रेजिस्टेंस का जो लेवल है थर्टीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे का, स्टॉक इसे क्रॉस नहीं कर पाया है। अगर इस लेवल को स्टॉक क्रॉस करता तो स्टॉक में हमें और मोमेंटम जनरेट होते हुए देखने को मिलता। तो स्टॉक में लगभग हमें सोलह रुपये के जो टारगेट थे वो भी देखने को मिलते हैं। बट अभी जो स्टॉक है, स्टॉक के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी जो दोस्तों हैं बहुत ही अच्छे नहीं है, काफ़ी निराशाजनक है, एबिटा भी ड्रॉप हुआ है। तो देखना है कि मंडे को मार्केट में इसका कैसा रिएक्शन रहता है। और करंट में करंट में अगर आप इसमें एंट्री बनाने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है, क्योंकि जो स्टॉक है अपने रेजिस्टेंस के करीब में है, तो यहाँ से इसमें एंट्री करना कोई भी समझदारी की बात नहीं है। अगर एंट्री करना है तो करीब इसको सपोर्ट के करीब आने दें, लगभग ग्यारह रुपये के करीब अगर आता है और ग्यारह रुपये के नीचे जाता है स्टॉक तो स्टॉक में हमें वीकनेस भी देखने को मिलेगी। अदरवाइज़ अभी जो स्टॉक है वो इसमें कोई भी फ्रेश ट्रेड नहीं बन रहा है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.